सब्सक्राइब कीजिए सुमित ओनलाइन क्लासिस को और बैल आकन को दबाना ना भूलिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए सुमित ओनलाइन क्लासिस के एक नए अपिसोड में आपका स्वागत है तो चलिए दोस्तों आज का डिसकेसन स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट अगर हम बात करें पार्टनर्शिप डीड़ी तो पार्टनर्शिप डीड़ी क्या होता है एक एग्रीमेंट होता है पार्टनर्श के बीच में कैसे बीजनस को आपने करी आउट करना है कैसे आपके वीजनसिप रहने वाली है तो अगर हम पार्टनर्शिप क्या रहने वाली है जो प्रोफिट है उसको किस रिशन में डिवाइड करना है जो लोग से उसको कैसे डिवाइड करना है विजनेस जो भी फॉंग आप कर रहे हूं नेक्स कहता है ऑल्दो ड्राफ्ट की जाता है पार्ट में नौट कम पल सरी तो जरूरी नहीं है कि आपने प इस अडवाइज दी जाती है कि आपने रिटन में लेके आनी है और हैल्प करती है जिससे आप क्या कर सकते हो ओल्ड टम एगरी कर सकते हो पार्टनर के बीच में एक रिटन पॉम एक प्रोपर तरीक्पर में आप नोट कर सकते हो डोईंग कैन बी रिडूस जिससे क्या हो सक सकता है आपके जो डिस्प्यूट से हैं उसको रिडियूस किया सकता है क्योंकि सारी जी आपके रिटन में बेट्विन दा पार्टनर एंड गवन देर फंक्शन इनको आप अच्छे तरीक के से कर सकती हूं आल्लाइक से मिलयर डोकुमेंड अगर आंबात करें ऐत्रीक देका लिवे सीटरि रेजिस्टर कर्वाना मैंडेतरी किन आप डिवल अफोर रूर बिच्टेट करवाना चालते हो तो बैंटर है किता है यह चेलेंज भाते हो प्रेवंचिन अपन लेगल जो फॉर चैलेंज है उनको आप एजनल कर सकते हैं जो से आपकी को बढ़ जाती है डिस्प्ड्स को आप कर सकते हो तो अगर हम आइडियल पार्टनर्शिप डीड की बात करें तो कंप्रीहेंसिव क्लियर अबाउट डिटेल ओ पार्टनर्शिप जो परटेनिंग जो भी फंक्शन सब्सक्रें कि अगर करें किस तरह करता है कि बिसनस का जो नेंव हो लिखते हो के बिजनस के अंदर जो भी पार्टनर का क्या नाम है टिटेल कहा है उनके दुखर कि द्वारा कितनी केप्टल लगाई गाएगी एक बिजनस को कब स्टार्ट किया गया है निए बिजनस का जो आप आप किस फेले की से किया जाएगा और कितना काम करते हैं तो कितनी सेलरी मिलना है कितना Q2 दीक प्रोसीजर है है कि on는 k ow अग हम यूज कर सकती है अकाउंट को इस तरह किस प्रकार से आपने को साइन करना है कैसे अधा है कैसे दा सकता है यह सारी चीजों कoltे लिद गnes120 कर लेती हूं तो पार्टनर्शिप जो एक्ट आ नाइंटी थर्टी टू उसके अकोडिंग कुछ जो कंडिशन है वो एक्टमेटिक अप्लाई हो जाती है अगर अगर आप डीड नहीं बनाते तो यह अगर हम बात करें के सो पार्टनर डू नौट अडॉप्ट पार्टमेटिक अप्लाई ह जाते हैं कि तो अगर हम बात करें ओल पार्टनर विल शियर प्रोफिट एक्वली के जितने भी पार्टनर होंगे सभी को प्रोफिट लॉस इक्वल डिस्टिब्यूट किया जाएगा ऐसा नहीं है कि कोई पार्टनर करें के मैंने कैपिटल ज्यादा लगा रखी है तो मेरे को सेलरी मिलनी चाहिए लेकिन यहाँ पर कहता है अगर आपने नहीं लिख आपनी डीट के अदर तो कोई भी आपको सेलरी नहीं प्रवाइड की जाएगी अगर आप बिजनस के इंदर कैपिटल लगाते हो तो आपकी कैपिटल के उपर कोई इंटरस्ट आपको पे नहीं कि को अगर आप एगरी कर लेते हो तो आप ज्यादा भी पे कर सकते हो जो आपने डीट में लिखा तो 6% पर रहनम से आपको इंटरस्ट देना पड़ेगा पार्टम को अगर हम बात करें पार्टम से हमारे को क्या क्या फाइद होने वाड़े हैं कहता है इससे हम अवोएड कर स इससे की मीसंडरस्टेंडिंग है जो उसमें कम ही आती है मतलब आपस में अगरम बात करें और पार्टम को फोगी मालिके पार्टनर है तो उसके पास क्या राइट होते हैं तो कुछ याइट है पर सकता है राइट टो पार्टिसपेटी इन बिजनेस के अंदर वो पार्टि तो के आदर पार्टे से, और पर बात करें रैट तू सकता है, हर पार्टन को क्या है रायट के पारे में अपनी अपिटिर कर सकता है, जो उसको opinion है, तो जो majority के दुवारा decision लिए जाएंगे वो ले सकते हैं, लेकिन हर partner को क्या है, यह right है कि वो decide कर सकता है, हर matter के बारे में अपना opinion रख सकते हैं, next काता है right to access book and account, जो भी books and account पर रक्क्यों है, business के दुवारा, उनको आप इंसपेक्ट कर सकते हो चेक कर सकते हूं थो आपके लिए क्या रहता है कि आप अपराइटीव पर्टमर ऊप Chief कंद सकती है उसको रिएक पर zaten Lehr जो भी आखी ऑफाइर कर सकते आ उसको सकते हैं वो दिसकंट किसंदर गया गया वो deed के अंदर, जिस proportion के अंदर decide किया गया, उसे proportion के अंदर आप profit share कर सकती हूँ, तो लिखा है, have a share all partner firm, अगर आपने deed नहीं बनाई है, तो यहाँ पर कहा रहता है, आपको equally decide किया जाएगा, सभी को equally distribute किया जाएगा, अगर आपने कोई profit sharing ratio fix नहीं किये, next कता है, right to interest on capital and advances, अगर कोई partner business के अंदर पैसा लगाता है, capital लगाता है, तो उसको interest पाने का भी right है, अगर नहीं लिखा है, तो कुछ नहीं उसको मिलेगा, मतलब interest नहीं उसको pay किया जाएगा, अगर हम बात करें, कोई partner loan देता है, तो loan के case में, जितना interest ब्रीड के अंदर ल not get interest on capital country, जो उसने पैसा लगा, उसको नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आपने decide किया हुआ है, किसके अंदर, डीड के अंदर, तो आपको ये मिलेगा ही मिलेगा, और ये कहां से मिलेगा, आपको profit में से मिलेगा, अगर business के अंदर profit होता है, अगर हम बात करें, लोन की तो ये च जर्नल ड्यूटी ये रहते है कि business है, जो वो common interest काम करें, मतलब good interest से काम करें, ये business के, मतलब आपस में मिलके काम करें, ऐसा नहीं है कि business के जो भी secret है, उनको बाहर बताए, तो duty रहते है कि पूरे just अपनी man's से काम करें, पूरे विश्वास के तरीके से काम करें, अपने एक दूसरे के लिए, और जो accounts है, उनको proper तरीके से maintain करें, और जो भी information provide करनी है, सभी को फरम के लिए अच्छे तरीके से काम करें, next कहता है, duty to indemnify fraud, अगर कोई partner क्या करता है, fraud करता है, कोई loss उसकी वज़े से business को उठाना पड़ता है, तो ये penalty कि इसको देनी पड़ते है, उस अडोप करता है, ऐसा principle अडोप करता है, जिसकी वज़े से क्या होता है, किसी partner को कोई नुकसान होता है, या business को नुकसान होता है, तो partner क्या commit करता है, उसको commit करना चाहिए अपने fraud के बारे में, और ये उसका एक responsibility बनती है, कि वो अपने इस responsibility जो उसने fraud गया है, उसकी pay करे, duty बनती है, यूज़ बिजनस की जो परपर्पर्टी है, वो पर तरिक्के से यूज़ करे, ऐसा नहीं है कि परस्नल यूज़ करे, तो बिजनस क्या करे, जो भी partner है, बिजनस की जो भी परपर्पर्टी है, हमको exclusively कि कि लिए यूज़ करे, business के लिए, not for personal purpose के लिए यूज़ all जो on की जाती है, वो collectively है, ऐसा नहीं है, किसी एक businessmen के, सभी के collectively property है, तो ये business के लिए यूज़ होने चाहिए, must be careful होना चाहिए, जो भी परपर्पर्पर्पर गणि बिजनस की हैं, उसको आपने business purpose है, उसको अपने business purpose हैं, आपने पर्सपन स्वाइदा आपर्ट पर्सनल और पर्सनल जो इंकम इसको सब्सक्राइब करें आप इंदर के अंगे अइसी एक्टिटिटी के अंदर काम ना करें तो इसको किसली ओपना करना चाहिए जो business firm के जो profit है उनको preference देनी चाहिए अपने personal जो objective उनको preference ना देगी next अगर हम बात करें effect on right and duty after the change in firm अगर firm के अंदर कोई change होता है तो वहाँ पर जो rights है या duties है उनके अंदर किस परकार से change आता है nature of existing relationship between partner will affect affect होती है उनका जो rights होता है या उनका जो duties होती है whenever कब होती है या तो कोई partner नहीं आजाए या कोई partner चोड़ के चला जाए या फिर क्या होजे या फिर जो period आपने decide किया गया था कि दो साल चलेगा पान साल चलेगा और वो expire हो जाए तब भी आप क्या करोगे आपकी जो duties है राइट है उनके पर एफेक्ट पड़ेगा carrying out business additional अगर आप business unit undertaking करना start कर देते हो तब भी आपको जो पहले से agreement है उसको प्रफेक्ट पड़ता है तो mutual जो rights हैं ड्यूटी है वो partner विल बी continue विल सेम दे excite prior to the change के change होने से पहले जो भी condition थी वो सेम रहेंगी लेकिन change होने के बाद partner को एक fresh क्या बनानी पड़ेगी यहाँ पर deed बनानी पड़ेगी अगर partner क्या करते हैं को change लेके आना चाहते हैं तो उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा एक fresh partnership deed sign करना पड़ेगा उसी के आप duty या responsibility को define कर पाते हो right को define कर पाऊ नहीं तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपका कोई सुझाव या कोई सिकायत है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भोलिए अगर आप इस चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर लें ताकि जब में मैं कोई नई वीडियो प्रेट करूं आपको उसका notification मिलता रही धन्यवाद